उची कीमतों के चलते रैश्विक मांग में कमी के कारण भारत से मार्च के दौरान सोय खली का निर्यात करीब 82 प्रतीशत घट कर महज 50,000 टन पर सिमट गया मार्च 2021 में देश से 2.76 लाख टन सोय खली का निर्यात हुआ था प्रसंस करण करताओं के इंदौर स्थित संगठन सोयबीर प्रोसेसर्स असोसीशन ओफ इंडिया यानी की सोपा सोपा के एक अधिकारी ने ये जानकारी दी अंतराश्य बजार में भारती सोय खली के भाव अमेरिका, ब्राजील और अर्जंटीना के इस उत्पात के मुकावले उचे बने वे हैं भारती सोय खली की मांग में जारी गिरावट का सबसे प्रमुख कारण यही है गौर्टलब है कि अमेरिका, ब्राजिल और अर्जंटीना की गिंदी दुनिया के सबसे बड़े सोयवीन उत्पादकों के रूप में होती है प्रसंसकरण संयंत्रों में सोयवीन का तेल निकाल लेने के बाद बचने वाले उत्पाद को सोया खली कहते हैं ये उत्पाद प्रोटीन का बड़ा स्त्रोथ है, इससे सोया आटा और सोया बड़ी जैसे खादे पदार्तों के साथ फशु अहार तथा मुर्गियों का दाना भी तैयार किया जाता है अब नहीं जाना पड़ेगा कहीं, बिग ब्लिस दस मिनट में लाएगा आपके घर दूद और दही, बिग ब्लिस खुशियों की अपनी दुकान